प्यारे बच्चों, स्वागत है एक और नई वीडियो में। बच्चों, इस वीडियो में आपके लिए जो आपका Pratibha Parv Mulyankan worksheet जारी कर दी गई है, ये आप जो कक्षा पाँच के जितने भी बच्चे हैं तो वो यहाँ पर विषय पर्यावरण अध्ययन का फुल solution देखने वाले हैं। बच्चों, एकमात्र यूट्यूब चैनल है जो आपको खंड आ के साथ खंड बा का solution यानी एक ही वीडियो में आपको दोनों solution बता रहा है। और किसी भी यूट्यूब चैनल पर आप जाएंगे तो कोई आपको अधिकतर तो बा बताएगा या फिर आ बताएगा, पूरा solution कोई ही नहीं बता रहा है आपको। तो इसलिए इस वीडियो को पूरा देखना, क्योंकि जो आपका प्रतिभा पर्व का जो पेपर है वो दो भाग में आया है, खंड आ और खंड बा। खंड आ लिखित है जो कि तीस अंक का है और खंड बा प्रोजेक्ट है, प्रोजेक्ट वर्क करना है जो कि बीस अंक का है। इसमें आपको सोलह क्वेश्चन पूछे जाते हैं और इसमें आपके कितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ओनली टू क्वेश्चन पूछे जाते हैं और प्रत्येक क्वेश्चन कितनी, दस अंक का होता है। तो अगर आप ये वीडियो देख लेते हैं तो आप पचास अंक बिल्कुल पक्के कर पाएंगे। ओके बच्चों, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप विद्यार्थी का नाम लिखेंगे यहाँ पर, फिर इसके बाद आप अपने पिताजी का नाम लिखेंगे और आप जिस स्कूल में पढ़ते हैं उस स्कूल का आप यहाँ पर नाम मेंशन करेंगे। फिर इसके बाद आपको क्या करना, आप कक्षा जैसे पाँचवीं कक्षा की है तो ये पाँच कक्षा आपको यहाँ पर लिख देना। तो चलिए अब हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन दिए गए हैं। देखिए, निम्नलिखित में से उपकरण फूंक कर बजाया जाता है, तो कौन सा उपकरण है जो फूंक कर बजाया जाता है, ठीक है। तो आप यहाँ पर देखेंगे ये बीड़ा है और ये आप हाथ से बजाते हैं, इसे भी आप हाथ से बजाते हैं, जबकि ऑप्शन डी आप सॉरी सी सही रहेगा। तो यहाँ पर आपको ऑप्शन सी करेक्ट कर देना है। चलिए इसके बाद देखते हैं प्रश्न क्रमांक दो, तापमान से मापा जाता है तो क्या मापा जाता है, thermometer, stethoscope, lens, stop watch. तो ये क्या थर्मामीटर, ताप, तापमान से क्या थर्मामीटर यानी टेम्परेचर मापा जाता है थर्मामीटर के द्वारा। चलिए प्रश्न तीन देखिए, यहाँ पर आपको ये डायग्राम दिख रहा होगा, ये डायग्राम देखिए और इस चित्र दिया गया चित्र कहाँ का है, आप यहाँ पर देखेंगे ये जू का दिख रहा है आपको, चिड़ियाघर है ना जू, क्योंकि जंगल में पेड़ होने चाहिए, लेकिन ये देखिए ये कि ये यहाँ पर इनकी सेफ्टी के लिए अंदर इनको ये रख दिया, जबकि यहाँ पर ये बाहर दर्शक हैं। तो ये क्या एक जू है, ठीक है, यानी कि चिड़ियाघर है। ओके, चलिए प्रश्न चार की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न चार आप यहाँ पर देख पाएंगे, वाहनों के प्रदूषण से हम अत्यधिक प्रभावित हो रहे हैं, इसे कम करने के लिए आप क्या कदम उठा सकते हो। तो ये आपका पैदल चलना अथवा साइकिल का प्रयोग करना, ये हम कर सकते।
को भी पढ़ाई में डाउट आते हैं तो Doubtnut के साथ करिए सभी क्वेश्चनों को आउट। सबसे पहले आप अपने क्वेश्चन की फ़ोटो कीजिए और उसे अच्छी तरीके से क्रॉप कीजिए और तुरंत उसका पाइए Video solution। अब पूछिए अपने अनलिमिटेड सवाल कहीं भी कभी भी Doubtnut App के साथ, या फिर आपके सिक्स से ट्वेल्थ तक हो, IIT-JEE NEET का सवाल हो, या फिर CBSE, UP, Bihar, Rajasthan या फिर अदर स्टेट का हो, या फिर आपका फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, बायोलॉजी या साइंस का सवाल हो, सभी सवालों के आंसर आपको मिलेंगे Doubtnut App पर। साथ में क्लास नाइन से ट्वेल्थ तक IIT-JEE और NEET की ऑनलाइन क्लासेस भी आपको Doubtnut पर मिलेगी। लाखों छात्र Doubtnut से पढ़कर नंबर वन रैंक ला रहे हैं, तो आज ही Doubtnut ज्वाइन कीजिए और नंबर वन रैंक लाइए। लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है।
हैं, ऑप्शन डी आपका सही कर देना है। पांचवा देखिए, खाने से पहले भोजन फूंक कर ठंडा किया जाता है ताकि जीभ ना जले, तो ऑप्शन बी सही रहेगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स दिया गया है, ठंड के दिनों में तापमान गर्मी के दिनों से होता है तो किस प्रकार होता है? ज़्यादा होता है, कम होता है, बराबर होता है, कभी कम कभी ज़्यादा। तो ये क्या होता है? कम होता है। तो यहाँ पर आपको ऑप्शन बी सही कर देना है। इसके बाद देखिए यहाँ पर प्रश्न सात देखिए, निम्नांकित में से ऊर्जा का कौन सा स्रोत सीमित है? तो यहाँ पर पहला ऑप्शन है कोयला, जीव ईंधन, सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा। तो यहाँ पर आपको बताना है जो कौन सा साधन है वो क्या है, सीमित है। तो ये कोयला आपको सही कर देना, ऑप्शन ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ है। क्वेश्चन नंबर आठ में आपको बताना है कि मकान बनाने में प्रयुक्त औजार है, तो यहाँ पर आपको खुरपी कर देना है, ठीक है। यहाँ पर आपको ऑप्शन ए में खुरपी दिया रहेगा, तो आपको यहाँ पर खुरपी कर देना है, ठीक है। ये आपका प्रयुक्त औजार हो जाएगा। इसके बाद देखिए प्रश्न नौ से तेरह तक आपको अति लघुत्तरीय प्रश्न और प्रत्येक प्रश्न के लिए आपको यहाँ पर दो अंक दिया जाएगा, है ना। तो चलिए इनको भी, इनके भी आंसर हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये आपको चित्र में दिखाया गया कीट की कुछ विशेषताएं लिखी है। तो यहाँ पर आपको कीट दिख रहा होगा, तो इसमें क्या है, चित्र में रेशम कीट को दिखाया गया है। रेशम कीट एक लिंगी होता है, अर्थात नर और मादा कीट अलग-अलग होते हैं। रेशम कीट क्या होता है वो आप यहाँ पर देख पाएंगे। शहतूत के पत्ती को खाते हैं, मादा कीट अंडे देते हैं, रेशम कीट से रेशम की प्राप्ति होती है। इस प्रकार से आप क्वेश्चन नंबर जो है नौ का आंसर लिख पाएंगे। क्वेश्चन नंबर दस देखिए, धान और आलू की फसल में अंतर लिखना है। तो धान की खेती मई जून में होती है, जबकि इसकी खेती शरद ऋतु में की जाती है। ये खरीफ की फसल है और ये रबी की फसल है। नब्बे से सौ दिनों में ये फसल जो धान की होती है वो तैयार हो जाती है, जबकि जो आलू है वो अस्सी से नब्बे दिनों में तैयार होता है। चलिए इस प्रकार से आप क्वेश्चन नंबर दस का आंसर लिख पाएंगे। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह, जब हम कपड़े धोकर सूखने डालते हैं तो वे क्यों सूख जाते हैं, कारण सहित उत्तर दीजिए। तो चलिए यहाँ पर कारण सहित उत्तर देते हैं। तो देखिए इस प्रकार से देना आपको उत्तर। सूर्य की गर्मी और वातावरण की हवा के कारण जब हम कपड़े डालते हैं तो वे सूख सूखने डालते हैं तो वे सूख जाते हैं, है ना। किसकी गर्मी के कारण? सूर्य की गर्मी के कारण। क्वेश्चन बारह देखिए, तो क्वेश्चन बारह आप यहाँ पर देख पाएंगे, पीने के पानी को कहाँ पर साफ करके हमारे घरों तक पहुँचाया जाता है और ये क्यों ज़रूरी है? तो पीने के पानी को जल संयंत्रों में शुद्ध करके हमारे घरों तक पहुँचाया जाता है। ये हमारे स्वास्थ्य के लिए ज़रूरी है। किसके लिए? हमारे स्वास्थ्य के लिए। इस प्रकार से आप प्रश्न क्रमांक बारह का उत्तर लिखेंगे। इस अब नेक्स्ट देखते हैं प्रश्न क्रमांक तेरह। तो चलिए प्रश्न क्रमांक तेरह देख लेते हैं। तो प्रश्न क्रमांक तेरह का आप देखेंगे, अपने सपने के घर के बारे में सोचकर बताइए वह कैसा होगा और उसमें आपके साथ कौन-कौन रहेगा।
इसे अपने सपने के अपने मतलब कि अपने अकॉर्डिंग लिखना है, फिर भी हमने यहाँ पर लिख दिया है। मेरा घर बड़ा व शांत वातावरण में होना चाहिए, मेरे साथ मेरे मम्मी पापा, भाई बहन, दादा दादी रहने चाहिए। इस प्रकार से प्रश्न क्रमांक तेरह का उत्तर आप दे पाएंगे। इसके बाद प्रश्न नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चौदह से सोलह तक दीर्घवृत्तीय प्रश्न है। प्रत्येक प्रश्न के लिए आपको यहाँ पर चार अंक दिया जाएगा। तो प्रश्न क्रमांक चौदह देखिए, यहाँ पर हमें पुराने और नए नोटों में अंतर पहचान करना है। तो देखिए, तो यहाँ पर देखिए, तो पुराने नोट और नए नोट, तो ये आकार में छोटी होती है नए नोट, है ना। नया बीस का नोट पीला हरा रंग का है और ये पिछले हिस्से में एलोरा की गुफाएं हैं इसके पिछले हिस्से में, जबकि पुराना आकार में ये कि थोड़े बड़े होते हैं, ठीक, क्या होते हैं, बड़े होते हैं। पुराना बीस का नोट गुलाबी लाल रंग का था, पिछले हिस्से में नारियल के पेड़ हैं। इस प्रकार से आप ये जो क्वेश्चन नंबर जो है चौदह का आंसर लिख पाएंगे। ओके, अब बच्चों क्वेश्चन पंद्रह और सोलह का आंसर आपको बहुत जल्द इस चैनल पर देखने को मिल जाएगा। और खंडवा, खंडवा का solution आपको कहाँ पर मिलेगा, उसी के साथ आपको खंडवा का solution देखने को मिल जाएगा। इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लें, क्योंकि जब हम इसकी वीडियो अपलोड करेंगे तो उसकी नोटिफिकेशन आपको तभी पहुँचेगी जब आप इसको चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। और बता दें साथियों, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल।